ओम शांति। आज 21 अगस्त 2022 आज की अव्यक्त मुरली से हमें गुण सीखने मिलता है डिटर्मिनेशन का, अर्थात दृढ़ता का। जब हम कोई प्रतिज्ञा करते हैं, यानी कि अपने किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए दृढ़ संकल्प करते हैं, कोई व्रत लेते हैं, तो व्रत में भी किसी कार्य को सफल करने के लिए अपने अंदर में दृढ़ संकल्प करते हैं। तो प्रतिज्ञा लेना या व्रत करना ये वास्तव में अपने अंदर में एक दृढ़ संकल्प करना है, किसी कार्य को सिद्धि स्वरूप बनने के लिए या अपने अंदर की कोई कमी कमजोरी को छोड़ने के लिए हम ऐसा व्रत या प्रतिज्ञा करते हैं, या हम कहें कि दृढ़ संकल्प करते हैं। और अपने संकल्प की दृढ़ता को बनाए रखना उसमें हमें सिद्धि प्राप्त कराता है। अगर संकल्प में कोई भी ढीलापन है तो हम उस सिद्धि को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। और ये ढीलापन क्यों आता है? संकल्प तो हम सभी करते हैं, कोई भी अच्छा कार्य करने के लिए, सफल स्वरूप बनने के लिए कोई ना कोई संकल्प हम करते हैं, लेकिन उस संकल्प में सिद्धि क्यों प्राप्त नहीं कर पाते हैं? उसका रीज़न है कहीं ना कहीं अलबेलेपन आ जाता है, लूज हो जाते हैं अपने थॉट के अंदर। किस तरह से? अगर कोई सर्कमस्टेंस आती है, कोई परिस्थिति ऐसी आती है, कोई बैरियर आ जाता है, कोई मुश्किल घड़ी आ जाती है, तो उस समय पर अपने आप को कमज़ोर समझते हैं और उस परिस्थिति को बड़ा समझ लेते हैं, और फिर वहाँ पर शुरू होता है बहानेबाजी। ऐसा था इसीलिए हो गया। बहानेबाजी की निशानी क्या है? बहानेबाजी करने वाले की लैंग्वेज ये होती है कि ऐसा था इसीलिए ये हो गया, ऐसे नहीं होता तो ये कर लेते। तो ऐसा और वैसा की जो भाषा है ये है बहानेबाजी की भाषा। बाबा कहते हैं अपने अंग अंदर अगर दृढ़ संकल्प किया है और उसको सफल करना चाहते हैं तो ये बहानेबाजी की लैंग्वेज को बंद करना है, क्योंकि बहानेबाजी जो है या अलबेलापन जो है वो हमारे संकल्पों की दृढ़ता को लूज कर देता है। जैसे कितनी भी बड़ी मशीनरी हो लेकिन उसका एक कोई स्क्रू भी लूज हो तो वो सारी मशीनरी को ख़राब कर देता है। जैसा रिजल्ट चाहिए वैसा रिजल्ट वो मशीन से हमें नहीं मिलता है। इसी प्रकार से अलबेलापन और बहानेबाजी भी वो लूज स्क्रू है, और जिस कारण से हम अपनी प्रतिज्ञा को या व्रत को पूरा नहीं कर पाते हैं। इसीलिए अपने अंदर में कोई भी अलबेलापन है उसे ख़त्म करें और अपनी दृढ़ता के द्वारा सफलता प्राप्त करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।